हेलो फ्रेंड्स मैं उसुनिल कुमार आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एमेक्लासे इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज हम लोग इनिफॉर्म कंट्यूनिटी के से रिलेटिट एक थेयरम पर बात करेंगे उसका प्रूफ करेंगे काफी करना चाहिःंगा या अगर आप पहले भी किया और सब्सकाइब नेकिया तो सब्सक्राइब कर लिजिए और ब kıल ऐक on को को और लिजिए आप को मिलते लिकों सब्सक्राइब कर को भी जाकर के विजिट कर सकते हैं, लिक जो है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस थेयरम को. यह फंच्ट्ट्ट्ट्ट्टीनुस इन एक लुएट इंटर्वल एबी, इस थेयरम को. होना चाहिए अगर फंक्षन कंटीनियस है क्लोड इंटर्वल है तो उस इंटर्वल में वो निश्चित रुप से युनिफार्म कंटीनियस हुग है जो मैं पैदा वाले विडियो में अप्लोड कर चुका हूं आपको डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाए आप वहां से देख सकते हैं तो आज मैं इस्क्रियों को बता रहा हूं कि अगर कोई फंक्षन कंटीनियस होता है क्लोड इंटर्वल इंटर्वल में यूनिफार्मि sub-intervals, say x0 x1, x1 x2, x2 x3, dot of this, such that for any two points alpha beta in the same sub-intervals, we have mod of alpha minus beta less than epsilon by 2. जो इसको समझें, क्या मैं इसको लिखा हूँ? यहां पर देखिए, सबसे पहले यहां पर लिखावा है कि फंक्शन जो है वो closed interval AB में continuous है, तो closed interval AB में continuous है, तो क्या करते हैं, continuity के difference से आपनोग को पता हुँ, कि अगर closed interval में continuous है तैउーい इस interval के परठी क्ओंट पर continuous है, कोई भी point अगर लेते हैं तो वहाँ पर continuous होँए और क्सी नहीं पमएंट C ले लेते हैं, इस interval में हमोग C ले लेते हैं, तो open interval में उससी ले लेते हैं उससी point पर में continuous होता है और A पर right side से continuous होता है B पर left side से continuous होता है तो हम लोग कहते हैं ये closed interval A, B में continuous कालाता है function closed interval में continuous कालाने के लिए 3 चीज़ होता है सबसे पहले open interval के प्रतिक point पर continuous होता है A पर right side से continuous होता है और B पर left side से continuous होता है तो close interval में continuous होता है मांने ज़िए C कोई भी point लेते हैं तो C पर continuous होगा और C पर continuous होगा इसके लिए क्या होड़ होगा क्या definition है कि Fx-Fc less than epsilon when mod x-c less than delta मिल्स क्या होगा यहां पर x-c less than delta को आपके सकते हैं कि X का जो value है वो C-delta और C-plus delta के which में होगा अगर epsilon के corresponding कोई delta मिल्या है और ऐसा भी कि X अगर इस interval में रख्ते हैं तो Fx-fc less than epsilon होना चाहिए तो function को हम लोग continuous function काते हैं तो ध्यान दीजिए C आपर quantum C-delta और C-delta इस interval में कहीं पर भी अगर x रख्ते हैं तो Fx-fc अगर मालीज़ें यहाँ पर x रख्ते हैं तो Fx और Fc का जो difference होगा उसका modulus less than epsilon होगा अगर यह condition से despite करता है तो C-point पर function continuous का राता है अनि कि हम लोग दो point ऐसा लेंगे जो काफी नग्दिक होगा एक 2.x और C आशा ले रहें कि काफी नग्दिक है और Fx और Fc का modulus का जो difference का modulus होगा वो less than epsilon होगा तो अगर A-B interval में continuous है तो इसको वो सब interval में divide कर देते हैं x not, यह को x not माल लेते हैं यहाँ पर x1 माल रहे हैं यहाँ पर x2 माल रहे हैं यहाँ पर x3 माल रहे हैं इसी तरीके से dot dot यह माल लेते हैं xn-1 और यह माल लेते हैं अंतिम वाल आपको xn माल रहे हैं तो इस तरीके से उन्टोग sub interval में divide कर देए sub interval क्या-क्या बना हैं आपर पहला sub interval में रहा है x not x1 पर दूसरा sub interval में रहा है x1 x2 तीसरा sub interval में रहा है और किसी इंटर्वल में किसी एकी इंटर्वल में दो पॉइंट अगर ले लिजे माल लिजे यहाँ पर alpha ले लिए और यहाँ पर beta ले लिए तो mod f alpha minus f beta less than epsilon होगा epsilon के बद्दे यहाँ पर epsilon by 2 लिख रहे हैं तो वही मैं बता लाओ कि function a b interval में continuous है तो continuous होने के टार्वल इसको हम लोग finite number of sum interval में divide कर सकते हैं और ऐसा divide करेंगे कि एके sum interval में अगर दो point लेते हैं alpha, beta, same sum interval में ले रहा है अलग-अलग sum interval में ले ले रहा है आनि कि एके sum interval में ले ले रहा है तो यह length जो हम लोग काफिक कम रख रहे हैं तो अगर अभी में बता चुका हम कि अगर दो point के बीच का distance काफि छोटा ले तो वहां के function का value आएगा उसका difference का modulus less than epsilon होता है तो यह काफिन नजदीक होगा क्योंकि हम लोग sum interval में डिवाइड कर दिए छोटा-छोटा sum interval में तो यह alpha में डिटर काफिन नजदीक होगा एग दुसरे का और वहां पर चो function का value होगा वो less than epsilon होगा epsilon के बतले यहां पर epsilon by 2 लिख रहे है तो वही मैं बताना रहा हूं यहां पर लिखा हूं तो वही मैं यहां पर लिखा हूं तो यह function fx is continuous in closed interval a.v अकर close interval a.v में continuous है तो देन the interval a.v can be divided into finite number of subintervals तो उस interval a.v को ओम लो finite number of subintervals भी divide कर सकते है देखे हैं आपक finite number of subintervals में divide कर दी तो यह subintervals का नेम लिखा हूं यहां आपक x0 x1, x1 x2, x2 x3, dot dot xn x-1 xn और x0 यहां यहां यह को suppose कर रहा है अब देखे हैं यह को x0 अमान रहा है और x0 से भरा x1, x1 से भरा x2 इस तरिके से यह increasing model में है तो x1 is less than x1, x1 is less than x1, x1 is less than x2 यह increase कर रहा है और अंतीक जो xn है वो b के ब्रावर है यहां पर xn जो है वो b के ब्रावर है तो हम्हों finite number of sub-interval में any को divide कर देगे और such that for any two points alpha beta in the same sub-interval alpha beta हो आपको दोनों एक ही यह sub-interval में रखते हैं तो mod f alpha minus 1 beta less than epsilon by 2 तो यह कैसे हम लो लिखे हैं? यह लिखे हैं continuity के definition से अब देखे हैं क्या करते हैं अब्रूप let delta भी a positive number, delta को भी positive number ले रहे है which does not accept the list of the numbers x1 minus x0 x1 minus x0 means यह जो distance है यह x1 minus x0 हो गिया x2 minus x1 यह जो distance है वो x2 minus x1 हो गिया x3 minus x2 यह वोला distance हो गिया तो यह सभी distance जितना भी आ रहा है sub-interval का जो link था रहा है अब्तिक sub-interval का उसके link से delta जो है वो greater than नहीं delta भी a positive number which does not accept the list of the numbers list इसमें से जो smallest program माननी जी अलगला इंटरवन में आपको डिवाड किया x0 माननी जी यह distance x1 यह इतना लंबा distance है x1 और x2 के बीच का distance यह छोटा है x2 और x3 के बीच का distance कुछ बढ़ा है माननी जी यह जो distance अपनी सब-interval पर डिवाड किया है अगर आपनों तो उसमें smallest sub-interval यह होगा link इसका सबसे चोटा है तो delta जो होगा वो इससे भी छोटा होगा delta इससे बढ़ा नहीं होगा smallest से भी बढ़ा नहीं होगा delta भी a positive number which does not accept the list of the numbers इसमें ससरा युलिघटा से बढ़ा नहीं होगा delta छोटा होगा तो जो smallest है, smallest distance हे हे होगा ूससे भी delta चोटा होगा और delta महले जी इतना चोटा है तो delta जो है वो smallest से हे जोटा है और कोईभी आगाशो vere है नों सबसे चोड़ा कौम सा आओगा delta ही होगा तो देखिए आप और कोई भी जो डिस्टेंस ले रहे हैं यह दो काड यो डिस्टेंस ले रहे हैं तो डिल्टा जो है वो सभी सब इंटरवल के लिंक्ट से छोटा आप एकस आई मानस एकसाई मानस वर फोर और आई बिलांग फोर आउर एंट वान टू डॉट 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 तो डिल्टा जो है वो इस से इन से सबसे स्मॉलेश्ट होगा जितना भी एक डिस्टेंस आरे है उससे डिल्टा चोटा ही जाएगा आप देखिए आगे क्या कट्टे हैं हम लो जा समझे इसको कोई बुढ़को डॉट लेना है इन इंटेवर ए सबसे में लेना है आएसवड ऊड़नों ओध है बॉट चाइछ-इन-टोर इटर्च-गाजो बंधत करफ डस्टेंस Ohh की अभी महीं भेटा चुका हूँ कि कोई भी सम इंटर्वल का लेक्त नेते हैं, किसी भी सम इंटर्वल का अब लेक्त लेक्त लेteriर टीक उसमें senseि उससे सबसे छोटा ही होगा, अगर यहसा लेक् Speaking तो डेक्ता इस से से चोड़ा होगा या फिर अगर दो अलग अलग सम इंटर्वल में है तो जाई यहां पर अगर है तो इतना से भी छोटा है यह दिस्टन्स जो आ रहा है उससे भी छोटा है तो अगर से चोड़ा है या फिर तो हम फर्स्ट केस लेते हैं कि अगर से चाई और इटा जो है अगर से चाई अगर तो क्या होगा तो केस फर्स्ट कर रहे हैं लेक्ट जाई एंड इटा बिलॉंग्स टू अगर दसें समेंटर्वर अगर सेंटर्वर में हो सकता है अगर सेंटर्वर में होता है तो फ्रॉंट फर्स्ट वी है फर्स्ट से आप देखिए फर्स्ट सेंग बता है यहां पर आप देखिए कि अल्फा बीटा सेंग समेंटर्वर में था तो फ्रॉंट फर्स्ट वी है अगर सेंटर्वर में अगर सेंटर्वर में लेते हैं अब हम लोग कंजुकेटिव समेंटर्वर में लेकर के देखिते हैं हैं उस समेगे मोड्र से लिस्टर्वर से वहीं लिस्टर्व कावं करें चमदर्वर में लेकर less than absolute इसको number 2 कर देते हैं अब हम लोग दूसरा case लेते हैं चलिए दूसरा case को देखे लेते हैं second case लेते हैं if ji eta do not belong to the same sub-interval अगर वो same sub-interval में नहीं है तो लिस्टे तुप से consecutive sub-interval हो है हमाँ मैं भी बता चुके हूँ then surely they will lie on in each of the two consecutive sub-intervals हम लोग माल लेते हैं कि एक xr-1 to xr में है ji और eta जो है वो xr to xr-1 में है आप समझे हैं यहाँ पर जैसे consecutive sub-interval में है तो xr-1 xr यह x-interval हो गया और xr to xr-1 xr-interval हो गया ji जो है वो यहाँ पर माल लेते हैं eta यहाँ पर माल लेते हैं और ऐसा लेना है कि ji और eta का जो difference है mod of ji minus eta less than delta less than or equal to delta यह मैं पहले बता चुका हूँ कि less than or equal to delta हो तो यह काफी बिश्दीक होगा तो इसलिए वो दुसरे sub-interval में नहीं जाएगा तो आप इसलिए वो लेक्त तरे delta से बड़ा हो जाएगा इसलिए consecutive sub-interval में होगा तो xr minus 1 जो है वो smaller होगा jai से और jai जो होगा वो smaller होगा xr से और xr जो होगा वो smaller होगा eta से और eta जो होगा वो smaller होगा xr plus 1 से तो jai और eta jो है xr minus 1 और xr plus 1 के बीज में आएगा अब जिए गायांगे जिए mod of f jai minus f nota नीकालते हैं हम लोग तो दीखे क्या करते हैं हम लोग mod of f ji यहां पर रहने देते अपने से f xr को सब्ट्रैक्ट करते हैं और फिड़ में अपने से इस xr को add भी कर देते हैं और minus f ही eta रहने देते हैं क्या किया हम लोगे आपकर f of xr को को सब्टरक्ट भी किए एड भी कर दिये अब ये दोनों को एक बैकेट में रखिए इसको एक बैकेट में रखिए दोनों में मोट लगा दीजे तो लिस्टर इक पर्ट हो जाता है इसमें मोट लगा देरें अब ये मैं डगा चुका हूँ कि अगर कोई दो पॉइंट सेम समें तर्वा में रखेंगे तो उसका जो वैलू आड़ फॉंक्शन का उसका डिफ्रेंस लिस्टन डिल्ट आउत है तो जाई और एक समें तर्वा में जाई गी है और एक साल ने है तो उसके फॉंक्शन का जो उसका डिफ्रेंस का मॉडलस मदता जोका हूँ लिस्टन अपसलन बाइट हो था लिस्टन अपसलन बाइट यह देखिए एक सारो और इंटा एक सारो रिटा जो है वो इस सब इंटर वल में है तो इससली लिए यह भी लिस्टन अपसलन बाइट यह लिखा था कि f alpha मानस f beta क तो यह कितना आ गिया, यह आ गिया आप यहां से देखिए, that is, आपका सकते हैं कि mod of f j minus f of eta less than epsilon by to plus epsilon by to epsilon आ गिया, तो हम लोग क्या दिखा दिये, दोनों case में, आप इस case में भी देखिए, कि f j minus f eta less than epsilon आया, और इस case में भी देखिए, mod of f j minus f eta less than epsilon आया, तो दोनों case में, चाहे वो epsilon और j, j जो है, j और eta जो है, वो same sum interval में हो, या consecutive sum interval में हो, दोनों case में हम लोग दिखा दिये हैं, कि mod of f j minus f eta less than epsilon, तो अभी तक हम लोग क्या किये हैं, जर यहां पर समझें, हम लोग अभी तक किये हैं, कि, thus we have to solve that, for any, j and eta belongs to interval 18, such that, j और eta का जो difference है, वो क्या निये थे, देखिटा निये थे, then we have, तो हम लोग क्या दिखा दिये, we have mod of f j minus f eta less than epsilon दिखा दिखा दिये, तो यही uniform continuity का definition है, कि अगर किसी interval में कोई भी दो point लेने चाहिए, और ऐसा लेना है, कि उस दोनों का जो difference है, वो less than delta है, तो mod of f j minus f eta less than epsilon आना चाहिए, अगर ऐसा आ जाता है, तो इस interval में function को uniform continuous करते हैं, तो therefore, f x is uniform मनी continuous, end of interval, एई गूप करना तो function अगर किसी closed interval में continuous है, तो उस closed interval में वो uniformly continuous होगा, डियान दिजेएगा, यह जो लिखें आफियेलो, वो closed interval के लिए है, अगर यह open interval कर दे, अगर function open interval में continuous है, तो यह नहीं का सकते हैं, कि वो uniformly continuous होगा open interval में, यह सिर्फ प्लोईल इंटर्वल के लिए होता है, तो इस चीज का विश्र सुरूप से ध्यान रखिएगा, और फ्रेंड्स ये वीडियो आपको कैसा लगा, आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें, और अगर ये अच्छा लगा है तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ भी सेय अपने बाद, थैंकिन.